दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के प्राइस के बारे में, जो कि अभी हाल फिलहाल के अंदर 100 डॉलर से ऊपर वैल्यूएशन जा चुका है। हाँ दोस्तों, आप सबने सही सुना, 100 डॉलर से ऊपर pi network का अभी करंट वैल्यूएशन जा चुका है। मार्केट बहुत अच्छे से पंप कर रही है। उसके साथ आपको इसकी रियलिटी पता चलेगी। अभी बहुत सारे लोगों को ये भी लग रहा है कि pi network लिस्टेड हो चुका है कुछ एक्सचेंजेस के ऊपर, इसके पीछे क्या है सारा कुछ मैं आप सभी को एक्सप्लेन करूँगा। पाई वॉलेट यूआरएल के रिगार्डिंग अपडेट आ चुका है कि कौन कौन से चेंजेस आने वाले हैं और कौन सी डेट को आपको ये चेंजेस देखने को मिलेंगे। प्रमोशंस एंड एडवर्टाइजमेंट के बारे में आपको पता चलेगा कि अभी हाल फिलहाल के अंदर क्या चल रहा है, मीटिंग कॉन्फ्रेंसेस को लेके, बार्टर सिस्टम को लेके एंड बाइंग एंड सेलिंग को लेके। Top five announcement from Pi core team. Pi core team की तरफ से पांच बड़े अनाउंसमेंट आ चुके हैं जो आज हम कवर करेंगे और कुछ इंटरनेशनल अपडेट्स हैं वो भी आप सभी को जानने को मिलने वाला है। तो वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक देखोगे तभी आपको सारी चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आएगी। और एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर दें एंड डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप जाके उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों हमारा फर्स्ट अपडेट यहाँ पे आ चुका है pi network के वॉलेट के रिगार्डिंग और यहाँ पे इस टाइप का कुछ नोटिफिकेशन आप सभी को देखने को मिला है, important Pi wallet URL update. और यहाँ पे लिखा किया गया है, On March 20, we will migrating the Pi wallet URL from wallet.pi to wallet.pinet.com। तो यहाँ पे आप सब देख पाओगे 20 मार्च को ये माइग्रेट हो जाएगा, वो भी wallet.pi से किस में हो जाएगा, wallet.pinet.com पे। ठीक है, यहाँ पे साफ-साफ बताया जा रहा है। Other Pi core team and community apps have already और will soon be migrated to pinet.com। और भी जो बाकी एप्लीकेशंस वगैरह हैं वो भी माइग्रेट हो जाएंगी फ्यूचर में, किसमें, pinet.com के ऊपर सब डोमेन एज वेल। ठीक है, अभी सब कुछ बहुत स्मूथली चल रहा है और यहाँ पे जो टेस्टिंग्स वगैरह हो रही है वो बहुत अच्छे तरीके से चल रही है और इस चीज़ को लेके आप सभी को इस टाइप का कुछ इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि कहाँ पे माइग्रेट होगा, तो wallet.pinet.com पे ये आप सबका ये हो जाएगा 20 मार्च को। ठीक है, अब हम चलते हैं अगले अपडेट की तरफ। तो यहाँ पे आप सब देखोगे अभी बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर, फिलीपींस के अंदर स्पेन हो गया, यूएसए हो गया, इंडिया हो गया या और भी अदर कंट्रीज़ है जहाँ पे pi network की डिमांड है एक तरीके से बढ़ती जा रही है। ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के भी पे हम बात करें या नॉर्मल शॉप्स की बात करें तो इस वाले फुटेज के अंदर आप देख पाओगे किस तरीके से रेस्टोरेंट्स वगैरह को ओपन किया जा रहा है और उसके साथ हमें यहाँ पे प्रॉपर ट्रांजैक्शंस देखने को मिलती है। जो भी आप यहाँ से आइटम फूड बाय करते हो वो आप पाई के कॉइन में पेमेंट कर पाओगे। बहुत सारे जगह पे pi network के ऑफिशियली स्टोर्स भी ओपन हो रहे हैं, उसके साथ कुछ पुरानी शॉप्स हैं वहाँ पर pi network की जो पेमेंट्स है उसको भी अनेबल किया जा रहा है। और यहाँ पे लिखा भी गया है more utilities like the location based e commerce application it will be more easier to grow the demand for Pi. और ई कॉमर्स होने का बेनिफिट बहुत ज़्यादा है। ई कॉमर्स का मतलब जो कि ऑनलाइन आपको वेबसाइट्स वगैरह देखने को मिलती है, जिसके अंदर ई पाई मॉल है, बिटकार्टा करके है, पाईचन मॉल है, ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। जिस तरीके से अमेजोन फ्लिपकार्ट है ना, सिंपल तरीके से आपको ये देखने को मिलता है। और बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर नए नए और नए नए प्रोडक्ट्स हैं उसको लिस्टेड किया जा रहा है। एंड गाइस अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे आ चुका है आप सबकी वेरिफिकेशन को लेके और इस टाइप का केवाईसी के अंदर आपके पास नोटिफिकेशन आया होगा, how do you want to verify your account. तो आप सभी किस तरीके से अपने अकाउंट को वेरीफाई कर सकते हो। यहाँ पे दो ऑप्शंस है, verify with Facebook, verify with phone number, ठीक है। तो आप यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। इस टाइप का नोटिफिकेशन आएगा और जो भी आपका फ़ोन नंबर है वो सही फिल करना और उसके साथ जो भी आपका फेसबुक वगैरह है वो आप सही तरीके से अकाउंट वगैरह अपना फिल कर लेना, ठीक है। कोई भी आप यहाँ पे गलती मत करना। और जिनके पास ये नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आया है तो आप जाके चेकआउट कर लो कि आपने एप्लीकेशन वगैरह को एक तरीके से अपडेट कर रखा है कि नहीं कर रखा। और मोस्टली सभी लोगों के पास देखने को मिलेगा। और ये जो चीज़ है आप सभी को 20 मार्च के बाद देखने को मिलेगी। मतलब ये है कि 14 जो मार्च आएगा अभी, इस दिन आपको और भी नई नई चीज़ें देखने को मिलने वाली है। एंड गाइस अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि डोरिस इन पाई की तरफ से आ चुका है। और यहाँ पे हम कुछ इंटरनेशनल अपडेट्स वगैरह को कवर करेंगे कि अभी हाल फिलहाल के अंदर क्या चल रहा है। तो 14 मार्च को आप सभी को बहुत सारी लोकेशंस के अंदर फिजिकली ऑफलाइन इवेंट्स वगैरह देखने को मिलने वाले हैं। और यहाँ पर भी लिखा गया है, I would like to inform you that we have receive an invitation from Chinese community to hold a Tencent conference in, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे फिफ्थ एनिवर्सरी की खुशी के अंदर टेंसेंट कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंस किया जा रहा है और उसमें इनको इनवाइट किया गया है। और ऐसे बहुत सारे लोकेशंस हैं जहाँ पे इस चीज़ को किया जा रहा है। आप यहाँ पे डेट्स वगैरह देख पाओगे और बाकी इन्फॉर्मेशंस भी आप यहाँ पे देख पाओगे, टाइमिंग वगैरह, ठीक है। अब चलते हैं अगले अपडेट की तरफ। तो यहाँ पे आप देखोगे अलग और लोकेशंस हैं जहाँ पे बार्टर सिस्टम या जिस तरीके से हो सकता है प्रमोशन, उस तरीके से प्रमोशन किया जा रहा है, जिस तरीके से लग रहा है फेस्टिवल वगैरह को एंजॉय किया जा रहा है, जैसा कि आप इस वाली फुटेज के अंदर देख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे e pi mall dot I O करके है, जैसा कि स्क्रीन पे आप देख पाओगे। और यहाँ पे नए नए जो प्रोडक्ट्स वगैरह हैं वो लिस्टेड किए जा रहे हैं। और दोस्तों यहाँ पे इस वाली फुटेज के अंदर आप देख सकते हो कि फिलीपींस के अंदर किस तरीके से सपोर्ट किया जा रहा है और pi network का जो जी सी वी वैल्यूएशन है उसको भी हर एक लोकेशन पे सपोर्ट किया जाता है। और कुछ और फुटेज है जो मैं आप सभी को दिखा दूँ तो स्क्रीन पे आप देख पाओगे बहुत सारी जगह पे बार्टर सिस्टम्स हो रहे हैं जहाँ पे आप सभी डिफरेंट टाइप ऑफ जो प्रोडक्ट्स हैं, चाहे नेसेसरी प्रोडक्ट्स हो चाहे एक्सपेंसिव प्रोडक्ट्स हो, उनकी बाइंग एंड सेलिंग देख पाते हो। और जो भी चीज़ें मैं आप सभी को बोल रहा हूँ उसके साथ मैं आप सभी को यहाँ पे फुटेज वगैरह भी दिखा पा रहा हूँ, ठीक है। और ये अफ्रीका का है और यहाँ पे ई पाई मॉल आप यहाँ पे देख पाओगे। और यहाँ पे कंट्री के मैनेजर्स भी हैं जो उस चीज़ को अच्छे से मैनेज वगैरह कर रहे हैं। और उसके साथ लोकल हर एक लोकेशंस के अंदर मीटिंग कॉन्फ्रेंसेस जो भी हो रही है या जो भी बार्टर सिस्टम हो रहा है उसकी फुटेज मोस्टली जो पाइनियर्स हैं वो पोस्ट कर रहे हैं, जिससे कि लोगों को पता चले कि यहाँ पे जो भी चीज़ें हो रही है वो हंड्रेड परसेंट रियल हो रही है। एंड गाइस अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे लिखा गया है anticipation builds top five announcement Pi network users are eager to hear from Pi core team. तो यहाँ पे आप देख पाओगे किस तरीके से पांच चीज़ों को मेंशन किया जा रहा है। सबसे पहला है mainnet launch date. Mainnet launch date को यहाँ पे बताया जा रहा है the long awaited announcement of the official launch date for the Pi network mainnet remains at the top of users wish list. तो बहुत सारे यूजर्स या सभी यूजर्स चाहते हैं कि pi network की अब लॉन्चिंग की जाए, क्योंकि पाँच साल अब होने वाले हैं और पाँच साल कोई छोटा मोटा टाइम नहीं होता, बहुत बड़ा टाइम होता है। Pioneers are easier to learn when they can expect the transition from the current phase to fully operational mainnet, making a significant milestone in the project journey. अभी के टाइम के हिसाब से आप देखोगे तो pi network ने बहुत सारे रिकॉर्ड्स क्रिएट कर लिए हैं, क्योंकि अभी तक ये प्रोजेक्ट लॉन्च नहीं हुआ, फिर भी आप इसकी फ़ैन फॉलोइंग देखोगे तो पचपन मिलियन से ज़्यादा तो इसके एक्टिव यूज़र्स हैं, सौ मिलियन से ज़्यादा इसके टोटल यूज़र्स हैं। और उसके साथ ट्विटर की फ़ैन फॉलोइंग देखोगे तो टॉप फाइव क्रिप्टो करेंसीज के अंदर आपको देखने को मिलती है। वेब थ्री के अंदर ये अच्छा कर रहा है और उसके साथ जो बाकी एप्लीकेशन है उसके अंदर भी आप देखते रहते हो इसकी क्या एक्टिविटी हो रही है। अब चलते हैं सेकंड पॉइंट की तरफ, जो कि स्टेकिंग रिवॉर्ड डिटेल्स के बारे में बताया जा रहा है। यहाँ पे आप सभी स्टेक करके एक्स्ट्रा बाई कॉइन्स को अर्न कर सकते हो और इसमें टाइम ड्यूरेशंस वगैरह होती है, ठीक है, वो आप फॉलो करते हो तो आप एक्स्ट्रा बाई कॉइन्स को अर्न कर पाते हो। थर्ड है partnership and collaboration. Partnership and collaboration के अंदर ये है कि pi network बड़ी-बड़ी जो अलग कंपनीज है क्रिप्टो फील्ड की या टेक फील्ड की, उनके साथ मिलके काम करेगी। और छोटे-मोटे अभी हाल फिलहाल के अंदर हमें छोटे-मोटे प्रमोशंस देखने को मिलते रहते हैं, बट जो रियल प्रमोशन है हमें तभी पता लगेगा जब pi network on the floor आएगा, क्योंकि जब उसका रियल वैल्यूएशन मार्केट के अंदर आएगा तभी जो बड़ी-बड़ी कंपनीज है वो भी इसके साथ मिलके काम करने वाली हैं। फोर्थ है एक्सपेंशन प्लान। एक्सपेंशन प्लान के अंदर ये है कि pi network किस तरीके से और तेज़ी से ग्रो करेगा और कैसे लोगों को इसमें एंगेज करेगा, और ये चीज़ तो अभी हो ही रही है, बट इसको और नेक्स्ट लेवल पे एक्सपेंड करना है। It's entering new markets, introducing new features, expanding the ecosystem. Pioneers are easier to learn about the future direction of Pi network. मतलब pi network जो प्रोजेक्ट है वो किस चीज़ पे काम करता है और मैक्सिमम लोगों को ये पता भी होना चाहिए जो लोग इसके साथ जुड़े हुए हैं। और pi network के अंदर जितनी भी अलग-अलग लोकेशंस के अंदर वो मीटिंग्स वगैरह कराता है उसके अंदर वेब थ्री, मेटावर्स, गेमिंग, इन सभी चीज़ों की इन्फॉर्मेशन दी जाती है। और अगर आपके पास इन सभी चीज़ों की अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन है तो आप सभी pi network से क्या उसके साथ और भी डिफरेंट क्रिप्टो करेंसी से पैसा बना पाओगे, क्योंकि आपके पास नॉलेज है। फिफ्थ है कम्युनिटी इनिशिएटिव। कम्युनिटी इनिशिएटिव के अंदर तो यही है कि अभी आप जो भी एंगेजमेंट देखते हो, इवेंट्स देखते हो, प्रमोशंस देखते हो, इससे लोगों को अवेयरनेस मिल रही है और लोग इसी की वजह से ज़्यादातर pi network को ज्वाइन कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक कोई भी सेलिब्रिटी या कोई भी मिलीनियर बिलीनियर पर्सन नहीं है जो इस चीज़ को सपोर्ट कर रहा है। नॉर्मल जो पाइनियर्स है वो सपोर्ट कर रहे हैं हर एक कंट्री के, इसी वजह से इसकी जो स्पीड है डेली बेसिस पे बढ़ती जा रही है। अब हम दोस्तों बात करने जा रहे हैं pi network के वैल्यूएशन के बारे में कि जो अभी चल रहा है। तो यहाँ पे आप सभी देख पाओगे कि pi network का जो वैल्यूएशन है 111 डॉलर हमें देखने को मिलता है और 107% से मार्केट इंक्रीज हुई है पूरे एक दिन के अंदर। और यहाँ पे हम मार्केट कैप पे जाएँ तो हमें वहाँ पे मार्केट कैप भी देखने को मिलता है, 3027 के आसपास की हमें रैंकिंग देखने को मिलती है। और उसके साथ 24 घंटे का आप यहाँ पे वॉल्यूम देखोगे तो वॉल्यूम भी 40% के आसपास इंक्रीज हुआ है और 1700 के आसपास की यहाँ पे हमें इसकी रैंकिंग देखने को मिलती है। सर्कुलेटिंग सप्लाई भी यहाँ पे लिखी गई है, ठीक है। टोटल सप्लाई और मैक्सिमम सप्लाई यहाँ पे नई शो की गई है। अभी हाल फिलहाल के अंदर जो वैल्यूएशन था मतलब कि वो 30-32 डॉलर के आसपास था, बट अभी कुछ दिनों से pi network का वैल्यूएशन 50-60 डॉलर के आसपास आ चुका था, बट अभी रिसेंटली 112-13 डॉलर के आसपास हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और ऐसा नहीं है कि 112 डॉलर ये इससे भी ऊपर जा चुका है, जो कि 122-23 डॉलर के आसपास है, वो भी मैं भी आपको दिखा दूंगा। बट इसके पीछे की रियलिटी क्या है अब वो थोड़ा पढ़ लेते हैं। The I O U price is only for reference. जो ये आप प्राइजेस देख रहे हो ये कॉइन मार्केट कैप का डेटा है, या अदर आप बाइनेंस का देखोगे या किसी भी एक्सचेंज का देखोगे तो वहाँ पे आपको इसी के नियरली प्राइस देखने को मिलता है। This is not the official price of Pi Network, और ये pi network का ऑफिशियल प्राइस नहीं है, but the price has increase the expectations of the pioneers. तो ये जिस हिसाब से प्राइस इंक्रीज हो रहा है तो कहीं ना कहीं जितने भी pi network के पाइनियर्स हैं उनकी भी एक्सपेक्टेशंस बढ़ रही है कि जब pi network फेक तरीके से आके इतना अच्छा कर सकता है, जब वो रियल तरीके से आएगा, अगर वो उसका आधा भी करता है या इसका 20-30% भी करता है तो आप अंदाज़ा लगा लो कि pi network का वैल्यूएशन कितना जाने वाला है। और जितना अभी ये दिखाया जा रहा है सौ डॉलर के आसपास, अगर ये रियलिटी में ऐसा हो जाए तो मैक्सिमम जितने भी पाइनियर्स हैं और जिसके पास जितने ज़्यादा pi coins हैं उनका वैल्यूएशन उतना ज़्यादा होने वाला है, वो उतने बंदे अमीर होने वाले हैं। और जिसके पास नॉलेज होगी ना तो वो उस पैसे को और अच्छी जगह पे इन्वेस्ट करके और ज़्यादा ग्रो कर सकते हैं। बट ये जो चीज़ है फेक है, अभी pi network कहीं पर भी लिस्टेड नहीं हुआ है किसी भी एक्सचेंज के ऊपर, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी होगी, किसी भी एक्सचेंज के ऊपर नहीं हुआ है। आप जाके अभी चेकआउट करते हो, देख लेते हो, बट ये रियल में नहीं हुआ है। यहाँ पे आपको चेंजेस भी देखने को मिलते हैं, बट ये रियल में नहीं है। ये चीज़ मैंने आई होप सो आपको क्लियर कर दी और यहाँ पे साफ-साफ इस चीज़ के बारे में लिखा गया है। और दोस्तों इस वाले एक्सचेंज पे भी आप देखोगे तो 112 डॉलर के आसपास है और ये प्राइस धीरे-धीरे करके इंक्रीज़ हो रहा है और यहाँ पे 56% से ये इंक्रीज़ हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देख लिया, बट मैं आप सभी को बता दूँ ये रियल नहीं है। और pi network का जब ऑफिशियल लॉन्चिंग होगा तो स्टार्टिंग में आपको जो वैल्यूएशन है 0.7 या 0.6 या 0.5 डॉलर के आसपास देखने को मिलेगा स्टार्टिंग में, बट वो धीरे-धीरे करके इंक्रीज़ होगा और वो इंक्रीज़ तभी होगा, उसके पीछे बहुत सारे फैक्टर्स इकोनॉमिकल डिपेंड करते हैं, डिमांड किस हिसाब से है, सप्लाई उसी हिसाब से होगी और pi network की जो क्वांटिटी है वो भी कम होनी चाहिए। एकदम से वैल्यूएशन नहीं बढ़ेगा, थोड़ा समय लगेगा, फिर जाके pi network का वैल्यूएशन आपको अच्छा फ्यूचर में देखने को मिल सकता है, ठीक है। और दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था, आई होप आपको समझ में आया होगा। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक कर देना। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।